एक तरफ चर्चा हो रही थी कि पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह को फिर से राजद मंत्रिमंडल में जगह दे सकती है, लेकिन इसके लिए तेजस्वी यादव थोड़े चिंतित थे क्योंकि नीतीश कुमार सुधाकर सिंह को पसंद नहीं करते हैं। नीतीश और सुधाकर सिंह में 36 का आंकड़ा है, इसीलिए तेजस्वी सुधाकर सिंह को मंत्री पद देने में थोड़े हिचक रहे थे और फिर से सुधाकर सिंह ने कुछ ऐसा ही काम कर दिया है। सुधाकर सिंह नीतीश कुमार से अपनी पुरानी अदावत को फिर से जिंदा कर रहे हैं और कटिहार में जो गोलीकांड हुआ है, पुलिस वाले आम जनता पर जो गोली चला देते हैं, इस पर सुधाकर सिंह ने जमकर नीतीश कुमार के खिलाफ बोला है, जमकर नीतीश कुमार को लताड़ा है। नीतीश की पार्टी को सुधाकर सिंह खूब खरी खोटी सुना रहे हैं। इसके अलावा नीतीश की पार्टी जदयू के एमएलसी वीरेंद्र यादव, जिन्होंने बयान दिया कि जो बदमाशी करेगा उस पर पुलिस लाठी और गोली तो चलाएगी ही, लाठी और गोली तो चलते रहता है, उनको सुधाकर सिंह ने खूब सुनाया है। सुधाकर सिंह का कहना है कि इन पर केस होना चाहिए, सेक्शन 120 बी के तहत इन पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए। सुधाकर सिंह कहते हैं कि ये षड्यंत्र के तहत हो रहा है, वीरेंद्र यादव पर षड्यंत्र करने का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। अब सुधाकर सिंह ने नीतीश कुमार और उनके पार्टी के नेताओं के ऊपर क्या कुछ और कहा है, सारी बातें विस्तार से वीडियो में आगे बताएंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, ये चर्चा पिछले एक महीने से लगातार हो रही है। जब से पटना में विपक्षी एकता की मीटिंग हुई उसके बाद से लगातार चर्चा का विषय बना हुआ है, जोर शोर से चर्चा हो रहा है, क्योंकि उसी मीटिंग में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर बातें हुई, सीटों के बंटवारे के ऊपर बात हुई। राहुल गांधी नीतीश कुमार से पूछ देते हैं कि आप तो कांग्रेस को ज़्यादा सीट देते नहीं हैं। इस पर नीतीश कुमार पूछते हैं कि आपको कितना सीट चाहिए, तो राहुल गांधी दो सीट मांगते हैं। और तब से कांग्रेस ये इंतजार कर रही है, बाकी पार्टियां भी इंतजार कर रही है कि कब मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। लेकिन एक दो दिन पहले एक नई चर्चा शुरू हो गई कि तेजस्वी यादव खुद इस मंत्रिमंडल के विस्तार को रोक रहे हैं, वो नहीं चाह रहे हैं कि अभी कुछ भी जल्दीबाजी में हो। और इसके पीछे का कारण है कि तेजस्वी ए टू जेड का जो समीकरण है उसको साधने के प्रयास में लगे हैं, फिर से सुधाकर सिंह को मंत्रिमंडल में शामिल करने की कोशिश में लगे हैं। वो चाहते हैं कि उन्होंने बिहार में जो नया समीकरण शुरू किया था, अपनी पार्टी के लिए एक नया राजनीतिक पैटर्न सेट किया था, उसको वो फॉलो करें, उसको वो पूरा करें और इसके लिए सुधाकर सिंह को फिर से मंत्रिमंडल में वो शामिल करवाएं। लेकिन तेजस्वी के सामने एक मुश्किल खड़ी हो रही थी, वो नीतीश कुमार थे। नीतीश कुमार और सुधाकर सिंह की अदावत है। नीतीश कुमार के खिलाफ बोलने के लिए सुधाकर सिंह को मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना पड़ा था और इसी डर से तेजस्वी असमंजस में थे कि सुधाकर सिंह को फिर से मंत्री बनाया जाए या नहीं बनाया जाए। तेजस्वी यादव नीतीश कुमार को नाराज करने का रिस्क अभी नहीं ले सकते हैं और इसीलिए वो खुलकर सुधाकर सिंह का पक्ष नहीं ले पाते हैं। लेकिन अभी जो सुधाकर सिंह ने काम किया है, इसके बाद से तो तेजस्वी कुछ बोल ही नहीं पाएंगे। सुधाकर सिंह ने एकदम आग में घी डालने का काम किया है। नीतीश और उनकी जो पुरानी लड़ाई है, सुधाकर सिंह ने उसे फिर से सुलगाने का काम किया, उसको बढ़ाने का काम किया है। कटिहार में बिजली के लिए प्रदर्शन में जो गोलीकांड हुआ है, उसको सुधाकर सिंह नीतीश के पार्टी का षड्यंत्र षड्यंत्र बता रहे हैं। उनके अनुसार नीतीश कुमार और उनके पार्टी के लोग चाहते ही हैं कि जनता के खिलाफ ऐसे पेश आया जाए, पुलिस ऐसे बर्बरता करे। वो बता रहे हैं कि सरकार ने अधिकारियों को, पुलिस बल को इतना एकदम छूट दे दिया है कि वो लोग अपने मनमाना काम करते हैं, उनको कानून का कोई डर ही नहीं है, वो लोग कानूनी रूप से कोई काम नहीं करना चाहते हैं क्योंकि उनके पास सरकार का दिया हुआ एकदम छूट है। सुधाकर सिंह ये मांग कर रहे हैं कि जो लोग भी इस गोलीकांड में शामिल हैं, जो भी पुलिस वाले, जो भी अधिकारी इसमें शामिल हैं, इन सब पर हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। जिन अधिकारियों ने यह आदेश दिया कि लोगों पर गोली चलाई जाए, उन अधिकारियों को तत्काल बर्खास्त कर देना चाहिए, उन पर केस होना चाहिए। जिन पुलिस वालों ने लोगों पर फायरिंग किया, उन पर धारा 302 के तहत एफआईआर होना चाहिए। और ये सब बोलने के बाद उन्होंने रही सही कसर जदयू के मंत्री वीरेंद्र यादव पर निकाल दिया। नीतीश के पार्टी के नेता, जदयू के एमएलसी, ऊर्जा मंत्री वीरेंद्र यादव को उन्होंने खूब लताड़ा है। सुधाकर सिंह कह रहे हैं कि वीरेंद्र यादव का ऐसा बोलना दर्शाता है कि वो लोग जनता के बारे में कुछ नहीं सोचते हैं, उनका बयान बेहद शर्मनाक है। जिस प्रकार का निंदनीय बयान उन्होंने दिया है, ऐसे बयान देने वाले लोगों पर सेक्शन 120 बी के तहत मुकदमा दर्ज होना चाहिए। अब ये सेक्शन ऐसा है, ये उन लोगों पर लागू लागू होता है जो किसी घटना को अंजाम देने के लिए साजिश रचते हैं, जो किसी कांड को अंजाम देने के लिए साजिश रखते हैं। और सुधाकर सिंह यही सेक्शन वीरेंद्र यादव पर लगाने की बात कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कि ऊर्जा मंत्री वीरेंद्र यादव ने जैसा बयान दिया, इससे पता चलता है कि ये लोग जनता के खिलाफ षड्यंत्र कर रहे हैं, इसीलिए इन पर साजिश रचने वाला मुकदमा दर्ज होना चाहिए। बाकी सुधाकर सिंह ने यह बयान देकर तेजस्वी की टेंशन को और बढ़ा दिया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि तेजस्वी यादव इसको कैसे डील करते हैं, क्या अब भी वो सुधाकर सिंह को मंत्रिमंडल में शामिल करने की हिम्मत दिखा पाते हैं या ऐसा वो सोचेंगे भी नहीं। बाकी आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।